गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और सुबह के 3:35 हुए हैं और सुबह जो मेरा पानी पीने का कार्यक्रम होता है वो चल रहा है। और अभी मैं आपको अपना फेस दिखाती हूँ। मेरा फेस बिल्कुल ही ज़्यादा स्वेल, बहुत ही ज़्यादा स्वेल हो गया है क्योंकि आज मैं बहुत कम सोई हूँ। और मतलब रात को कल ऐसा हो रहा था ना कि मुझे बिल्कुल ही नींद नहीं आ रही थी, बहुत बेचैनी हो रही थी। और कई बार ऐसा होता है ना कि जैसे कि हम लोग जैसे वीडियो डालते हैं या जो लोग ज़्यादातर लोगों के संपर्क में रहते हैं तो बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप की एनर्जी होती है। कई बार इतना हार्ड हिट कर जाती है ना कि आ, मतलब सबसे ज़्यादा आपको देखोगे ना सोने और उठने के टाइम टेबल में आपका तुरंत फ़र्क पड़ जाएगा, तो समझ आ जाना चाहिए। और मेरे ख्याल में बहुत लोगों के साथ होता है, तो कई लोग समझ पाते हैं, कई लोग नहीं समझ पाते हैं, क्योंकि हम लोग अपने साथ बहुत सारे लोगों की एनर्जी कैरी कर रहे होते हैं। नहीं तो हम लोगों का जो नेचर होता है ह्यूमन बीइंग का, जो अगर हम आलतू फालतू चीज़ें ना कैरी करें, आलतू फालतू एनर्जी हमारे उसमें ना हो और हमें, तो हम टाइम से हमें नींद आ जाती आ जानी चाहिए और सुबह हमें जल्दी उठना चाहिए, अपने आप ही नींद खुल जाती है। और 4:10 हो चुके हैं, फर्स्ट फ्लोर का पोछा लगा चुकी हूँ मैं, अब ग्राउंड फ्लोर पे आई हूँ। तो अभी बस फर्स्ट फ्लोर और ग्राउंड फ्लोर करूँगी और सीढ़ियाँ। और बाहर बारिश हो रही है, अब पोछा मेरा लग चुका है, 4:35 हुए हैं। अब मैं नहाने जाऊँगी और नहा के मैं आ चुकी हूँ। और जो बेसिक जो होता है मेरा तैयार होना, तो ये क्रीम मामा अर्थ की है, अगर मिलेगा तो मैं लिंक दे दूँगी। और 5 बज चुके हैं, नहा के आ चुकी हूँ मैं। तो ये क्रीम मुझे सही लगती है, वाटर बेस्ड है और सबसे अच्छी बात है ना ये स्किन को हाइड्रेटेड रखती है। और मैं ज़्यादा कुछ तो नहीं लगाती, बस यही लगाती हूँ। और जब कभी हॉल वीडियो वगैरह बनाती हूँ तो इसके साथ मैं फाउंडेशन और प्राइमर मिक्स कर लेती हूँ। और बहुत ज़्यादा मैं इसलिए नहीं कुछ करती, एक तो मुझे इतना मेरे में हुनर नहीं है और दूसरी बात है ना, अगर करूँगी भी ना तो फिर मुझे अपना फेस खुद को नहीं पहचान आएगा। मतलब कुछ खुद को ऐसा लगना चाहिए ना कि वही मैं हूँ, नहीं तो इतनी ज़्यादा सुंदर अगर लगने लगी तो फिर तो बहुत ही मतलब मेकअप हटाने के बाद बहुत बुरा लगेगा खुद को। और 5:40 हो चुके हैं, मैं पूजा करके आ गई हूँ, अब मैं मंदिर जा रही हूँ। और अब थोड़ी रोशनी हो रही है और बारिश भी अब रुकी हुई है। आज सुबह सुबह बारिश हो गई जिसकी वजह से मौसम आज थोड़ा ठंडा लग रहा है। किसी दिन मैं आपको मंदिर का वो कर दूँगी, लेकिन मंदिर में इसलिए फ़ोन मैं नहीं लेके जाती ना, क्योंकि मुझे फिर सही नहीं लगता। क्योंकि अभी यहाँ पे जैसे गली में भी मैंने किसी को नहीं बताया था कि मैं वीडियोस बनाती हूँ, तो अपने आप पता लग गया। और 6:20 हो चुके हैं, मैं ऊपर आई हूँ। और मंदिर से आने के बाद कूलर की हवा एज़ यूजुअल मैं थोड़ी सी लेती हूँ। उसके बाद कपड़े वगैरह मैं ड्रायर में डाल रही हूँ। और कुछ कपड़े ऐसे होते हैं ना जिनका रंग निकलता है या कुछ ज़्यादा ही सोफिस्टिकेटेड होते हैं, लेकिन बरसात में हमें ड्रायर में डालना पड़ता है हाथ से धोने के बावजूद, तो उनको मैं कॉटन के दुपट्टे में रैप करके डाल रही हूँ। वैसे अगर हम लॉन्ड्री बैग में भी डालते हैं तो उसमें उससे ज़्यादा मुझे लगता है अगर कॉटन के दुपट्टे में आप पूरा रैप करके डाल दो तो अगर कलर भी ब्लीड होगा थोड़ा बहुत तो भी चलेगा, कोई पुराना दुपट्टा हो तो। नहीं तो अगर आप चाहते हो कि थोड़ा सा सेफ़ रहें तो इसलिए मैं कर रही हूँ, क्योंकि एम्ब्रॉयडरी वाला सूट है। अब देखती हूँ कितना सेफ़ रहेगा। और आजकल कपड़ों का तो समझ में ही नहीं आता यार, कोई भी ले लो, जो रेयन वाले होते हैं ना बहुत ही कम ऐसे होते हैं जो श्रिंक ना करें कई। और मेरा एक कुर्ता इतना श्रिंक हो गया क्या ही बताऊँ। मैंने लिया था नया और मैंने उसको वॉश किया, उसके बाद मैंने उसे ट्राई किया, बिल्कुल ही नहीं आया।
फिर मैंने ओवर साइज़ मंगाना शुरू किया ताकि धोने के बाद तो कम से कम सही साइज़ का हो जाएगा। और छत पे आप देख रहे हो पूरा बारिश बारिश हो रही है, मैं थोड़े सा नंगे पैर वॉक कर रही हूँ। तो जैसे मैं आपको बता रही थी ना कि रात को मुझे सैटरडे से ही काफ़ी फील हो रहा था, तभी मैंने वीडियो भी बनाई थी इसलिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आ, मतलब हम अलग अलग लोगों की एनर्जी कैच करते हैं और ख़ास करके जैसे जो लोग बाहर ज़्यादा निकलते हैं, बाहर के मतलब हर कोई अगर घर में भी रहते हैं ना तो हमारे जानने वाले तो होते ही हैं। तो उसके लिए हमें सबसे ज़्यादा ये करना चाहिए कि एक तो हमें जो आ, क्या बोलते हैं रात का जो कुछ ना कुछ spritiual routine ज़रूर रखना चाहिए और सुबह का भी, क्योंकि उससे क्या होता है ना कि आप मतलब आपको थोड़ा सा हिलाती तो है लेकिन आपको गिरा नहीं पाती ये सब चीज़ें। तो मेरे साथ जैसे कि साढ़े बारह बजे तक, जबकि मैं रात को मेरा प्रॉपर मैं जाप वगैरह सब करती हूँ, उसके बावजूद जबकि मुझे ऐसा है कि मैं जब भी बेड पे जाऊँ, जब सोना चाहूँ मैं तब सो जाती हूँ, <laughs> चाहे दिन हो रात हो, मतलब और जब उठना चाहूँ। और फिर उसके बाद मुझे जब बिल्कुल ही लगा ना कि अब बिल्कुल ही नहीं नींद आने वाली है, और एक तो वैसे भी लेट हो गई थी, थोड़ा काम भी था, ग्यारह करीब बज ही गए थे, और जब मुझे लगा अब नहीं नींद आएगी, फिर मैंने सोचा कि अब कुछ और करना पड़ेगा। फिर मैंने नारायण कवच सुना, जो कि मैं सुबह सुनती हूँ। सुबह जैसे कि आप लोग बोलते हो ना सुबह ब्रह्म मुहूर्त में साफ़ सफाई, जैसे मैं ब्रह्म मुहूर्त में उठती हूँ, लेकिन मेरा तो जैसे कि घर का काम भी मेरे लिए थोड़ा ज़रूरी होता है, तो मैं कुछ देर जैसे कि जो मेरे रिचुअल्स होते हैं, जो बेसिक जो मुझे लगता है कि जो मुझे ज़रूरत है, अगर मैं वो नहीं करूँगी तो फिर मैं दूसरे दिन पता नहीं कहाँ क्या होगा मेरा। क्योंकि ये होता है कि अगर आप सोशल मीडिया पे हो तो आपको अपने आपको या सोशल मीडिया पे नहीं भी हो, आप ऐसे नॉर्मल ह्यूमन बीइंग हो ना, कुछ लोगों के ऊपर ये सब चीज़ें ज़्यादा असर करती हैं, कुछ लोगों के ऊपर कम असर करती हैं, जैसे अलग अलग डिफरेंट टाइप की एनर्जी। और आप लोगों में से भी जो लोग सुबह नहीं उठ पाते हैं, क्योंकि हम लोग का ह्यूमन नेचर ऐसा होता है, हमारा जो बायोलॉजिकल क्लॉक ऐसा होता है ना कि अगर हम नॉर्मल हैं तो हमें सुबह नींद ज़रूर खुलेगी, चाहे हम फिर सो जाएँ, चाहे आप दो बजे रात को भी सो ना, आपको ब्रह्म मुहूर्त में नींद ज़रूर खुलेगी, चाहे आप फिर सो जाओ वो अलग चीज़ है। लेकिन अगर नहीं खुलती है, लाख कोशिशों के बावजूद नहीं खुलती है ना, तो कुछ अपना आपको स्पिरिचुअल प्रैक्टिस बढ़ाने की ज़रूरत है और अपना एक कुछ नियम ज़रूर रखें सुबह शाम का, ताकि ये सब चीज़ें आपके ऊपर ज़्यादा असर ना करें। पहले मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा हो जाता था कि मतलब <laughs> कई कई दिन तक बिल्कुल टाइम टेबल मेरा ख़राब हो जाता था और मुझे समझ में ही नहीं होता आता था कि क्या हो रहा है मेरे साथ। लेकिन अब ये चीज़ें थोड़ा सा भगवान की कृपा से कंट्रोल हो जाती हैं। और मैं आपके साथ अगली वीडियो में शेयर करूँगी ना कि क्या ऐसी बेसिक चीज़ें आप कर सकते हैं जिससे कि आप अपना ऑरा थोड़ा स्ट्रॉन्ग कर सकें। और जैसे कि एक नमक वाला पानी है तो वो सब तो बेसिक चीज़ें हो गई, लेकिन थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चाहिए क्योंकि कई बार बहुत इंटेंस एनर्जी होती है और ख़ास करके जैसे अमावस्या आने वाली है उस समय बहुत ज़्यादा, जैसे कि कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा इंटेंसीफाई होके किसी के पास भी जाएगी, इस टाइप की चीज़ें, नेगेटिव चीज़ें, पूर्णिमा अमावस्या, अमावस्या पे खास करके तो जैसे हमें अभी अमावस्या आने वाली है तो इसमें भी जिन लोगों के मूड स्विंग्स ज़्यादा होते हैं ना, उन लोगों को थोड़ा ज़्यादा सावधानी होनी चाहिए, मतलब सावधानी बरतनी चाहिए, ज़्यादा बिना मतलब के घूमना नहीं चाहिए, फालतू के बातचीत में नहीं पड़ना चाहिए और कोशिश करना चाहिए अपना कोई ना कोई रूटीन, spritiual routine ज़रूर रखें। और मंदिर जाने का रखते हैं तो इससे अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता।
जैसे कि मैं काफ़ी लेट सोई थी, लेकिन जब मुझे चीज़ समझ आ गई तो फिर मैंने अपना जो मुझसे बन पड़ा मैंने किया। तो फिर उसके बाद सुबह मैं अपने टाइम पे उठी। हाँ, थोड़ा सा लेट हुआ क्योंकि जैसे कि जितने बजे मैं आपको घड़ी दिखाती हूँ उससे थोड़ी देर पहले ही उठती हूँ मैं, और अपना जो बेसिक मुझे चाहिए होता है कि हाँ ये करना मेरे लिए ज़रूरी है वो करती हूँ। और उसके बाद फिर मैं आपको आपके साथ व्लॉग शेयर करती हूँ। सुबह उठते ही नहीं करती हूँ। और जो मैं ब्रेकफास्ट बना रही हूँ ना, ये सूजी का है, तो ये तो मैं आपको बताना ही भूल गई। तो ये बीच में इसमें अभी टाइम है अठारह बीस मिनट के लिए मैंने उसको स्टीम होने के लिए छोड़ा है, तब तक मैं इधर साफ़ सफाई कर रही हूँ। तो सूजी का है, उसमें सारी सब्जियाँ वगैरह मैंने डाली हैं और अठारह से बीस मिनट तक ये स्टीम हो जाएगा। फिर उसके बाद गैस जो है इसको फिर हम हटा देंगे ढक्कन को और फिर थोड़ी देर इसको ठंडा होने देंगे। जब ठंडा हो जाएगा ना फिर इसको हम कट कर लेंगे। इसको एकदम गर्म में कट करेंगे ना तो फिर वो बिल्कुल ही वो चिपकने लगेगा। तो थोड़ा सा ठंडा हो गया, फिर पैन में थोड़ा सा घी, थोड़ा सा सरसों, कड़ी पत्ता और हरी मिर्च डाल के इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। और बहुत ज़्यादा डीप फ्राई नहीं करना, मैंने थोड़ा ही डाला है, ये सारा मैं इसी में डालूँगी। और फिर इसमें डाल के फिर अगर ज़्यादा होगा तो छोटे वाले पैन में थोड़ा सा शिफ्ट कर दूँगी। और सुबह पहले मैं स्टीम कढ़ाई में नहीं, पहले मैंने सोचा इडली स्टैंड में स्टीम कर लेती हूँ, फिर उसके बाद बनाऊँगी। जब इडली स्टैंड में सारा कुछ डाल लिया, बैटर डाल लिया, सब कुछ डाल दिया, उसके बाद जो ऊपर का नॉब जो होता है ना, जिसे हम स्टैंड को वो बंद करते हैं, जिससे कि वो प्लेट्स निकले ना, वही नहीं मिल रहा। और <laughs> वो मैंने किचन में सामने रखती हूँ बर्तन स्टैंड पे, और पता नहीं हो सकता है कमल जी ने उसको कबाड़ी समझ के फेंक दिया हो। और ये तड़का जैसे मैंने इसमें डाल दिया है, अब बस हम इसमें डालेंगे जो ये हमने पीसेस काटे हैं। तो छोटे छोटे पीसेस मैंने काट दिए हैं ताकि अच्छी तरीके से ये पक जाए। वैसे तो पके हुए हैं, और सब्जियां चाहे पका के भी पहले डाल सकते हैं, लेकिन मैंने सीधे डाली हैं सब्जियां क्योंकि और लेट हो जाता। एक तो वो इडली स्टैंड के चक्कर में लेट हो गया और वैसे भी लेट हो जाता। और आज मैं सोच रही थी जल्दी जल्दी काम सुबह का ख़त्म करके मैं थोड़ी देर सो जाऊंगी, एक आध घंटे सो जाऊंगी, और आज उल्टा ही लेट हो गया और पौने नौ बज गए हैं। और फटाफट से मैं बर्तन धो रही हूँ, तब तक कोरियर वाला रिटर्न लेने आया और रिटर्न दे दिया मैंने। और कितनी स्पीड मैंने बढ़ा दिया, वाह, ऐसा ही काम होता क्या मज़ा आ जाता है यार। फिर तो हमारे काम मुझे लगता है आधे घंटे में सारा ही काम नहीं बढ़ जाता। ऐसे ही हर चीज़ की स्पीड हो जाती है ना, बुक पढ़ने की स्पीड भी हो जाती है, तो पता नहीं मैं कितनी सारी बुक्स पढ़ लेती। तो ये बर्तन वगैरह निपटा के फिर फटाफट से जो कुछ कपड़े हैं, ये प्रेस वाले कपड़े निकाल रही हूँ मैं, कपड़े वगैरह फोल्ड करके फिर ऊपर वाले कमरे में भी, ऊपर जो छोटा वाला बेडरूम है और राइट कॉर्नर पे, उस पर भी कुछ कपड़े कमल जी ने उतार के रखे हुए हैं, उन सबको भी ठिकाने लगाना पड़ेगा। तो डस्टिंग मैंने बीच बीच में ही कर ली थी जब वो उसको स्टीम करने के लिए छोड़ा था। और दस बीस हो चुके हैं, ऊपर का भी मेरा काम हो गया।
Welcome back फ्रेंड्स, और अब मैं आराम फरमाऊंगी। अब मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ। मैंने कमल जी को बोला था ये ड्रॉर है ना यहाँ पे इस रूम में, क्या कर रहे हो यार, थोड़ी देर बाद चला लेना कमल जी। तो ये मैंने बोला था मामा अर्थ का लिप बाम वहाँ पे होगा, वो मुझे दे दो। तो मुझे मैं कह रहे किस कलर का, मैंने कहा वाइट कलर वाला होगा, ये दे देना। उसके बदले मुझे लिप बाम के बदले कह रहे ये है लिप बाम, ये ये यश का है ओल्ड स्पाइस का। पहले ये दिया, मैंने कहा ये होगा आपको ऐसा लग रहा है, फिर उसके बाद <laughs> मैंने कहा पेंसिल जैसा होगा, उसके बाद ये लिपस्टिक दी मतलब। और उसके बाद फिर जब मैं खुद उठ के गई तब जाके मैं लेके आई हूँ ढूंढ के। तो जेंट्स का सही में अगर एक सामान ढूंढने जाएंगे ना, ऐसे ही मेरे किचन का हाल हो रखा है। अगर एक दिन भी ना अगर ये लोग संभाल लेना किचन, तो मेरे किचन का मुझे खुद नहीं पता लगता कहाँ पे कौन सा सामान है। बीच में क्या किया था, मेरे किचन के जो डब्बे थे जो मैंने वो मंगाए थे, उसका नाम मैं भूल गई ब्रांड का, जो ट्रांसपेरेंट सा डब्बा है और ब्लू कलर की लिड वाला है, उसमें से आधे से ज़्यादा डब्बे खाली करके ऊपर रख दिए, कबाड़ी वाले को देने हैं। और सामान रखा था पन्नियों में। अभी भी ज़्यादातर डब्बे के अंदर पन्नियाँ तो हैं, जैसे कि कुछ सामान ऐसे होते हैं जल्दी ख़राब हो जाते हैं तो उनको जैसे क्लिप वगैरह से डाल के फिर डब्बों में डाल देती हूँ। लेकिन कमल जी ने सारी पन्नियों में रखे और डब्बे जाके कबाड़ी वाले के रख दिए। ऐसे ही मेरे कपड़े होते हैं, जैसे अभी मैंने दुपट्टा दिखाया ना आपको कि वो रख दिया था कि वो फेंकने वाला है, वो तो मैं उस दिन खुद ही ले रही थी, पुराने कपड़े से मैंने बाल्टी ली थी, तो मैंने देखा, मैंने कहा ये दुपट्टा मेरा मैं ढूंढ रही थी और ये यहाँ पे पड़ा है, उस ऊपर वाले थैले में पड़ा था जहाँ पे जो कुछ कपड़े डिस्कार्ड करने के थे उसमें रखा हुआ था। मतलब कौन सा सामान कहाँ जाएगा ना पता नहीं चलता। तो चलिए अभी थोड़ी देर मैं आराम करूँगी, थोड़ा सा मैंने सोचा थोड़ा पढ़ लेती हूँ, पढ़ते पढ़ते वैसे भी नींद आ जाएगी क्योंकि अभी तो मुझे बहुत नींद आ रही है आज। और उसके बाद फिर घी बनाऊँगी। तो आपसे किसी नए ब्लॉग में या किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
आज मैंने सोचा था आराम करूँगी, फिर उसके बाद आराम क्या करूँगी वो बुक पढ़ी, फिर मैंने ये बुक्स निकाली जो मैंने पहले ली थी और ये बुक नहीं पढ़ी थी, फिर दूसरी पढ़ने लग गई थी, तो अब ये पढ़ूँ।